नमस्कार। आपको जानकारी में है पहले से कि हम लोगों के एग्ज़ाम शेड्यूल किए कर, कर लिए गए हैं, जिसका नोटिस अभी भी संज्ञान में आया है। CBSE board exam 2022 date sheet for term one board exam for class 10 and class 12 will be released on October 18. The Central Board of Secondary Education CBSE has said the exams will take in November December 2021. This will be an objective type exam and each will have a duration of 90 minutes and board set. What board set? देखिए, जो कहा गया है वो ये कि आपको अक्टूबर 18 तक, अक्टूबर 18 तक आपकी डेट शीट आने का पूरा सिस्टम बन चुका है कि अक्टूबर 18 तक हमारी डेट शीट आ सकती है और आएगी, will be released on. Okay, so सभी बच्चे इस बात को ध्यान में रखें। और इसके लिए मैं आपको एक जानकारी दे देता हूँ कि जो बच्चे क्लास 10 12 में हैं या पहले से नहीं जानते हैं, तो आप वैसे तो पब्लिकली आ जाएगी, हम लोग आपको भेज देंगे, लेकिन C B S E dot N I C dot in की वेबसाइट है, गवर्नमेंट का वेबसाइट है, इसी की डेट शीट को ही ऑथेंटिक माने। कभी भी कोई भी रिलीज़ कर देता है, आप उसको नहीं, जब तक आप C B S E N I C dot in पर डेट शीट ना देख लें तब तक वो एग्जैक्ट डेट शीट नहीं है। सो, बहुत जल्द आप लोगों को इसकी जानकारी रिलीज हो जाएगी। नेक्स्ट क्या है हमारे पास? नेक्स्ट ये है कि the Central Board of Secondary Education CBSE has said the exams will take place in November December 2021. This will be an objective type exam and each will have a duration of 90 minutes and board set. To avoid learning loss of student, the board has also decided to divide subject of class 10 and class 12 into two groups, minor and major subjects. Now, CBSE board has, uh, um, exams are conducted for 189 paper. The board said if it is conducts exams for all subjects for class 10 and class 12 at one go, it will take 40 to 45 days to complete. The board will first conduct board exams for the minor subjects followed by the major subject. As major subjects are offered by almost all the affiliated schools, hence exams of these subjects will be conducted by fixing date sheet as done earlier.
Regarding minor subjects, CBSE, CBSE uh, will make group of a school offering these subject and thus more than one paper will be conducted by CBSE in a school on a day. The board said term 2 exam will be conducted in March April 2022. The second term will take have both objective and subjective questions. For the previous batch of students, the CBSE had to cancel both class 10 and class 12 board exam and declare result using an alternative method, as conducting exams was not feasible amid the second wave of COVID-19. To avoid such a situation against and to have at least one board conducted exam at the end of the academic year, the CBSE has divided the 21-22 board exam in two terms. Many state board, बहुत सारे बोर्ड और भी हैं जो स्टेट बोर्ड हैं, उन्होंने भी इस एग्ज़ाम्स को दो CBSE की तरह ही अपने तरीके अपने एग्ज़ाम्स को उन्होंने दो टर्म में डिवाइड कर दिया। सो जो मोटी मोटी बात समझ में आई है, जो आज ही की न्यूज़ है, अभी अपडेटेड न्यूज़ है और आप लोगों को भी मिली होगी, मैं आप अपने बच्चों को आगाह करने के लिए इसको आपके लिए भेज रहा हूँ। तो करना क्या है हमको, डेट शीट हमारे पास है, देखिए हमारे पास ऑलरेडी डेट शीट आ चुकी है, we have date sheet. और डेट शीट के साथ साथ मैं अपनी प्रिपरेशन को भी ध्यान में ज़रूर रखूँ। भाई डेट शीट आ गई, क्लियर। नाउ हमारी preparation, we have to prepare on. So कैसे हम लोग प्रिपेयर प्रिपेयर कर रहे हैं, ज़रूर आप क्या करिए, एमसीक्यू अपने क्वेश्चन पेपर को प्लान कर लीजिए। एमसीक्यू आएगा, सारे एमसीक्यू टाइप जितने भी हैं, एसर्शन रीजन का भी हो सकता है, स्टैंड अलोन हो सकता है, रीजनिंग बेस्ड हो सकता है, किसी भी तरीके का अगर एमसीक्यू आ रहा है तो हम उसको प्लान कर लें। दूसरा, हम जो हमारा सिलेबस है उसको दो चार पाँच छः चैप्टर कुछ इस तरह से डिवाइड है। पूरा का पूरा सिलेबस हमारे जो डिवीज़न है उसका या तो सिक्स टू सेवन चैप्टर्स में ही डिवाइड है। आप प्लान कर लीजिए आपके पास डेज कितने हैं और हर जो मेजर सब्जेक्ट है, जो पीसीएम है या पीसीबी है या हमारे पास पीसीबी है, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स या फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी जो भी है, इसको वन चैप्टर पर डे के हिसाब से आप रिवीजन करना शुरू कर दीजिए। आप देखेंगे अगर तीन विषय हैं आपके पास तो अगर छः मिनिमम सब्जेक्ट हैं एक में तो लगभग अठारह से बीस चैप्टर आपको मिल जाएंगे खाली पीसीबी से।
और पीसीएम से। सो, इसके अलावा फिर हम क्या कर पाएंगे, फिर कौन सी चीज़ें करेंगे, फिर क्या सारा यही करते रहेंगे और नहीं करेंगे कुछ। इसीलिए मैंने कहा कि हमको पीसीएम और पीसीबी का प्लान कर लेना है कि इतने तारीख से हम लोग एग्जामिनेशन हमारे शुरू होने वाले हैं।